तो दोस्तो आज किस वीडियो में हम आपको यहाँ पे एक और न्यू लाइसेंस अपलाई करके दिखाने वाले हैं तो अगर आप यहाँ पे लाइसेंस अपलाई करना चाहते हैं या जो मेटो सुईगी से अपने रिश्ट्रेंट को एड करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे हम न्यू लाइसेंस अप्लाई करने के लिए यहां पर एक option आ रहा है apply for new license slash registration का तो आपको यहां पर इस पर क्लिक करना होगा और आप यहां पर जैसे इस पर क्लिक करेंगे उसके बाद आपके सामने यहां पर तीन option आयता है जहां पर आपको railway station और airport original तीन option देखने को मिलेगा त तो आप वहां पर उसमें से अगर आपका airport या railway station के बगल में नहीं है business hotel cloud kitchen जो भी अगर आप यहां पर cloud kitchen के लिए भी license लेना चाहते हैं तो उसके लिए आप contact कर सकते हैं आपको यहां पर फुल काम करके देंगे पूरा cloud kitchen का license बना करके जो मेंटर स्रीज से onboarding करके सब चीज तो आपको simply click करना है new license पर और इसके बाद यहां पर आपका railway के पास या airport के पास तो नहीं है business तो आपको यहां पर general के एक option मिलेगा तो आपको यहां पर general option पर click करना है और इसके बाद आपको यहां पर state select करना होगा आप यहां पर कौन से state से आपको यहां पर state देख लेना है तो हमने यहां पर all over India का यहां पर license supply कर रखा है और आज हम यहां पर महराष्टरा का license apply करने वाले हैं तो आप कर सिंपली क्या करना है कि food sorry call option भी आना है क्योंकि हम यहां पर food sales जैसे मतलब related business है हमारा और इसके बाद आपको यहां पर अपना category select लेना है अगर पर देख सकते हैं कि you are eligible for registration आपको यहाँ पर registration के लिए आप यहाँ पर eligible है कर सकते हैं तो अब को यहाँ पर क्या करना है कि पूरा का पूरा फॉर्म आपके सामने यहाँ पर उपनों कर आ जागा जहाँ पर सबसे पर अपना नाम दिखना है फिर आपको यहां पर इंडिविजुल सेलेक्ट कर लेना अगर आपको अकेले बिजनेस कर रहे हैं तो और इसके बाद आपको यहां पर बिजनेस का एड्रेस आपको सेलेक्ट करना होगा तो बिजनेस का एड्रेस में आप अपना बिजनेस का एड् लिए करना और इसके बाद आने के बाद आप कितने साल के लिए डलाई करना है आपको कि WOW अगर और पर category select कर लेना और अगर आपको यहाँ पर category select कर लेना और अगर आपको यहाँ पर category select कर लेना और यहाँ पर उसको select कर लेंगे और इसके बाद आपको यहाँ पर नीचे आना है और नीचे आने के बाद आपको यहाँ पर और फिप्सन मिल जाता है तो अगर आपको यहाँ पर private वार्टर सप्लाइए टो आप यहां पर प्रडिट कर दें और आपका यहां पर क्लिक कर देना है और इसके बाद के अंच्छ नहीं सेक्सिक नेखेज करना होगा तो हमने कि upcoming सब्सक्राइब क्या और और निचे Save and Next पर क्लिक करेंगे और इसके बाद आपको यहाँ पर Proceed पर क्लिक करना है और इसके क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर Contact Detail में आपको अपना Email ID और Mobile Number यह दूनर चीज आपको एक Login ID मिल जागा जिसको आप reference number भी बोल सकते हैं और यह Automatic यहाँ पर Download हो जाता है तो पहले हम यहाँ पर इसको Self वाला Select रेते हैं और इसके बाद आपको यहाँ पर Login ID मिल गया है और Capture Fill Up करने के बाद नेचे में एक Submit का Option है तो आपको यहाँ पर Simply Submit पर क्लिक करना है और Submit पर क्लिक करने के बाद आपका यहाँ पर Successfully Account बन जाएगा आपका यहाँ पर Sign Up हो जाएगा और Sign Up होने के बाद आपको यहाँ पर दूसरे Step में यहाँ पर Documents पर आपको Upload करना होगा और आप यहाँ पर देख सकते हैं कि आप जब Sign Up करेंगे तो आपको यहाँ पर एक OTP जाएगा तो आपनो जो Mobile अमर दे रखा है उस पर और Email ID दूनों पर सेम OTP जाएगा आप कहीं से भी OTP देख करके आप यहाँ पर Fill Up कर दें और इसके बाद आप सम्मिट पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर Sign Up complete हो जाएगा और इसके बाद आपको यहाँ पर सबसे पहले डॉकुमेंट वगद आप लूट करना होगा तो डॉकुमेंट में यहाँ पर बहुत ज़्यादा मतलब डॉकुमेंट्स है आप यहाँ पर कोई एक चीज नहीं अपलाए कर से मतलब डाल सकते हैं यहाँ पर बहुत चीज़ मांग लेता है हर एक स्टेट का हम प्लाइका वागर हमने apply किया था तो वहाँ पर हमसे trade license माँगा था तो trade license apply करने जाएंगे तो वहाँ पर करना पर जायेगा तो इस तरीके से यहाँ पर हो जाता है तो अभी हम यहाँ पर simply क्या करते हैं कि passport, size, photo, अधार card और उसके बाद यहाँ पर rent agreement यह चीज upload करेंगे तो हमने यहाँ पर सब कुछ upload कर दिया है और upload करने के बाद आपको यहाँ पर simply pay पर click करना है और इसके बाद फिर से आपको जो number आपने देखा है उस पर OTP जाएगा और उसका आपको यहाँ पर enter करना है और इसके बाद आपको यहाँ पर proceed पर click करना है और प्रोसीट पर क्लिक करने के बाद यहां पर आपका पेमेंट गेटेवे ओपन हो जाएगा और वहां पर आपको बहुत सारा पेमेंट का उप्शन दिखेगा तो इसमें आप सबसे बड़िया और सबसे असान होता है यूपी आई आप यहां पर इसमिली यूपेवल उप्शन सेलेक करेंगे तो आपको यहां पर गूगल पर फॉन पर पे पेटीम बहुत सा उप्शन आजाएगा और इसके बाद आप यहां पर इसको पर इसको स्केन करके पेमेंट कर सकते हैं और यहां पर आपका पेमेंट बहुत जल्दी कम्प्लीट जय आपको issue हुआ है या फिर आपका license reject हो गया है आपको सब कुछ मिल जाएगा तो इस तिर्कित यहाँ पर हमारा आ चुगा है invoice generate हो करके और इसके बाद हम यहाँ पर इसको डाउलोड करके रख लेंगे तो अगर आप यहाँ पर पैसा कवाना चाहा रहे हैं business start करना चाहा रहे हैं तो आप यहाँ पर फटा फट से license apply करवा हैं उसके बाद फिर जमेर्टर सुईगी पाउन वोडिंग करा हैं और business को start करें तो आप यहाँ पर जितने जल्ड़ी license apply करवा लेंगे